हनुमान चालिसा पार्ट के विवाद में गिरफतार महराष्ट्र के निर्दलिय सांसद नमनीत राणा और उनके विधायक पती रवी राणा चाधा दनों के लिए जिल में हैं दोनों को आज भी कोई राहत नहीं मिली कोट ने जमानत याचिका पर सुनवाई के बाद पैसला सुरक्षित रख लिया है जो सुमवार को सुनाए जाएगा इस बीच ये सवाल लगातार बड़ा हो रहा है कि क्या नमनीत राणा महराष्ट्र में हिंदुत्व का नया चहरा बन गई है इसी सवाल को तराशती हमारी ये रिपॉर्ट देखे नमीत नाम सुनके क्या लगा फ्लावर है फ्लावर नहीं पायर है क्या फायर जो चहरा कभी सिल्वर स्क्रीन पर चमका करता था वो आखिर कैसे महराष्ट की सियासत का सबसे चमकदार चहरा बन गई अगर किसी में ताकत है किसी में गम है तो नवनीत राना को रोब के दिखाना जिफ सैनिकों को तैयारी करने के लिए समय भी दे दिया है कि ये समय और ये तारीक को हम मुंबई आएंगे जो चहरा दस बरस पहले तक राजनीती में ठीक से पहचाना भी नहीं जाता था आखर कैसे उसने राजनीती के बड़े बड़े खिलाडियों की नीद उड़ा दी कि ये मुख्यमंत्री के गुंडे जिस तरीके से महारास्ता में काम कर रहे हैं ये बंगाल की दिशा में जा रहे हैं में उप्रतिनीदी अपने प्रश्णों के लिए लड़ता है और चौन हम लड़ रहे है तार्या नंतर के लिए अनुमान चालिस आसल पड़ा या घरी है स या पन दादागिरी करून याल तदादागिरी कशी मोड़ाई ची ते सुना मला शिवसे नंप्रमुकानी हिंदूत वचे व्यक्षत सम्झुन सम्झेप ये तो रामभक्त आभी बन गई मैरा मातोश्री के सामने अकर हनुमान चालिसा पड़ना ये क्या चीज है नवनीत र वो नाम जो आज महराश्ट से लेकर दिल्ली और देश भर में कूँज रहा है नवनीत राना जिनके नाम भर से स्यासी पारा हाई हुआ जा रहा है विवाद अनुमान चालिसा के पार्ट के एलान को लेका शुरू हुआ लेकिन देखते ही देखते ये विवाद उस मकाम तक पहुँच गया जिसमें दावे यहां तक होने लगे कि नवनीत राना देश में हिंदुत्रु का नया और मजबूत चहरा बन गई है हनुमान चालिसा को लेकर उठे विवाद में नवनीत आज उस शेवसेना पर भारी साबित होती दिख रही है जिसने हमेशा हिंदुत्रु के एजेंडे पर राजनीती की दिशा और दशा तैगी जिसने हमेशा ही हिंदुत्रु को सब से उपर रखा लेकिन नवनीत राणा वाले विवाद ने वक्त का पहिया ऐसा मुड़ा कि हिंदुत्रु के नाम पर हुंकार भरने वाली शेवसेना खुद हिंदुत्रु के मुद्दे पर घिरती नजर आई जब नवनीत राणा ने ये एलान किया कि वो मातोश्री जो की ठाकरे परिवार का घर है उसके सामने जाकर हनुमान चालिसा का पाठ करेगी तब ये कहा गया कि उद्धव ठाकरे हिंदुत्र के कारण ही महराश्टर के मुख्यमंत्री हैं लेकिन हिंदुत्र को भुला बैठे हैं जिसका खाम्याजा महराश्टर को भुगतना पड़ रहा है अब सवाल ये है कि आखिर एक निर्दलिय सांसर हिंदुत्र का चेहरा कैसे बन गई आखिर नमनीद राना उद्धव सरकार के खिलाब आवाज उठाने बाली आवाज कैसे बन गई और जो बीजेपी उद्धव पर हमला करने के लिए पहले नमनीद का साथ देने से कत्रा रही थी वो क्यों खुलकर नमनीद के साथ नजर आने लगी इन सवालों का जवाब जानने के लिए आख को आज से कुछ साल पीछे जाना होगा उस दौर में जब नमनीद राना की जिंदगी का पहियां खुमा था और राधनीदी में उनकी एंट्री हुई थी साल 2011 में एक सामोहिक विबास तमहारों में नमनीद और रवी राना की शादी हुई थी शादी के बाद नमनीद ने फिल्मों से दूरी बना ली और वो पती रवी के लिए चुना परचार करने लेगी मोडली और फिल्मों की बज़ा से नमनीद लोगों के बीच जाना पहचाना नाम थी जिसका फाइधा उन्हें खोब मिला लोगों से जल्द जुड़ती चली गई 2014 में नमनीद ने बड़ा फैसला किया NCP के टिकट पर अमरावती से लोगसभा का चुनाव लड़ा अमरावती सीट शिवसना का गण मानी जाती थी जहां 25 साल तक कोई दूसरी पार्टी जगा नहीं बना सकी थी ये जानते हुए भी नमनीद शिवसना के आनंद राव अड़सुल के खिलाब चुनाव मैदान में उतरी वो चुनाव तो हार गए लेकिन लोगों के दिलों दिमाग में अपनी छाप छोड़ने में कामियाब रहे माना जाता है कि तब से ही नमनीत राणा और शिवसेना की बीच असली लड़ाई शुडू हुई साल 2014 के लोकसभा चुनाव में हार के बावजूद नमनीत राणा ने खुद को अमरावती छेतर से अलग नहीं किया अपने पती के साथ जाकर अमरावती के लोगों से मिलती रही उनके मुद्दे उठाते रही और अमरावती के ततकालीन सांसद आनंद राव अर्सुल के खिलाफ हुंकार भरती रही नमनीत राणा समझ चुकी थी कि अगर जमीनी स्तर पर काम किया जाए तो किसी भी अभेद किले को ध्वस्त किया जा सकता है इन्ही मजबूत इरादों के साथ आगे बढ़ते हुए नमनीत राणा ने 2019 में फिर अमरावती से लोग सभा चुनाव लड़ने का फैसला किया लिए उतरने की ठानी एन्सीपी और कॉंग्रेस ने सयोग किया और अपने उमिद्वार नहीं उतारे और नवनीत राणा का दाउं इस बार काम्याब रहा उन्होंने शिवसेना के किले को ध्वस्त कर दिया इसके बाद कई मौकों और कई मुद्दों पर शिवसेना और नव स्टेट कराना चाहिए री जॉइनिंग सर्विस देनी चाहिए तब आधेंडियय फंद्वीश साहिब ने उन्होंने सपस्त नकार दी उनकी पूरी हिस्सी देखते बराबर उन्होंने नकार देते हुँ उन्हें जॉइनिंग नहीं कराई जिस दिन उद्दों ठाकरे की सरक थाकरे सरकार चेर पे बेठे उसी वक्त परम्त सिंग जी को फोन करके उन्होंने पहला थाम कर आया कि सचीन वाजे को जोइन करवाई है। वो अपनी चबी बढ़ाना चाहती है आनाज़ा और सुल से एक कदम आगे बढ़ करके शायद हम अब शिवसेना के बड़े लीडर को सबसे बड़े लीडर को भी टक कर दे सकते हैं और एक तरह से ऐसा माफ़ाल बनाने की शायद ये कोशिस हो सकती है उनकी ऐसा लगता है। सभी को दिवाली की बहुत बहुत धेरो शुब कामना है। देखने को मिलती है जिसमें वो महिलाओं के साथ छट का महापर्व मना रही है। पिछले दो साल से कोई जनती हो या कोई तीज त्योहाथ नवनीत राना उसमें बढ़ चड़कर हिस्सा लेती दिखाई थी। इसी महीने दस अपरेल को राम नौमी के तस्वीर भी देख लीजिए जब नवनीत राना भगवा सारी पहन कर नौमी के जशन में शामिल हुई थी। नवनीत राना के साथ उनके पती रवी राना भी हमेशा मौजूद नजर आए चाहें आरती हो या फिर पूजा पार पती पत्नी की जोड़ी एक साथ रही। नवनीत राना की राजनीती में एंट्री कराने वाले उनके पती रवी राना ही है शादी से पहले खुद नवनीत ने भी नहीं सोचा था क्यों की जिन्दगी इस कदर मौडलेगी। मोडलिंग के बाद नवनीत ने फिल्मों का रुख किया तेरिगू, तमिल, पंजाबी, मलियालम और इंदी फिल्म इंडस्ट्री तक में काम किया 2011 में रवी राना से मलाकात होई तो नवनीत की जिन्दगी की दिशा ही बदल गई उनोंने फिल्में छोड़ दी, राजनीती से रिष्टा चुड़ा, फिर बदलते वक्त के साथ उनके सियासी तेवर भी सुर्खियां बनने लगे और राज्जी की सरकार चार सुर पह दीती है बदनाम हुए तो क्या हुआ, नाम ना होगा तो नाम तो उनका हुआ है, भारत भर में नाम पहे लिए, इंडिया के माध्यम से पहुंची रहा है उनका, तो शी इस बिकम वाट शी ओट विकम है ना, जो फिल्मों में नहीं पा सकीम वो राज्यूती में शायद वो पा रही है भारत पर्श में। नहां तकी बीजेपी को भी चुनौती दे सकते हैं, लेकन रास्ताकरिक का पीछे छूट गए, पता ही नहीं चला और हिंडुत्यू के मुद्धे पर नमनीत राना आगे दिख रही है, जिसमें उन्हें बीजेपी का सपोर्ट भी खुले तोर पर मिल लाहा है। ऐसे अहंकारी लोग आज सत्ता में हैं कि जो अपने अहंकार के बद में लोग तत्र को कुचल कर अपना रात चलाना चाहते हैं। सत्ता में वो बैठ है, एक महिला से एक महिला सांसे से इतना डरते क्यों हैं। शिर सेना को ये बताना चाहिए कि बाला साहिब के पुत्र को आज हनुमान चालिसा से डर क्यों लगने लगा है। सिर्फ इसलिए क्योंकि मुसल्मानों का वोट चाहिए या ऐसी पार्टियों का वोट चाहिए जो तुष्टी करण के आधार पर सत्ता में बनी रहना चाहती है। सवाल ये खड़ा होती है। रवीराना जी के जिसे संबंध हैं जिस तरह से पढ़नवीज जी के साथ और इस समय दोनों को बचाने के लिए बीजेपी और जितना कोशिस कर रही है वो दिखाई दे रहा है। राइटिंग उन्द वॉल है। अब उनके लिए जो हालात हो गये हैं वो आपस NCP की तरफ आना कि उन्होंने रास्ता बंद कर दिया है। मुझे लग रहा है कि वो रास्ता बंद हो चुका है। अब सवाल ये है कि नमनीत राना को समर्थन देने के पीछे क्या बीजेपी की कोई बड़ी सोच है या रणीती है। तो इसका जवाब खोजने से पहले ये आकड़े देखी। महराश्ट में लोकसभा की कुल 48 सीटे हैं। 2019 में बीजेपी और शिफसेना का गड़बंदन था तब बीजेपी 25 और शिफसेना 23 सीटों पर लड़ी थी जिन में से बीजेपी 23 जीती और शिफसेना 18 यानि अब तक जिन सीटों पर बीजेपी के साथ गड़बंदन करके शिफसेना लड़ती थी उन सीटों पर बीजेप पीसे उनकी गडवंदन के कयास लग रहे हैं रास्थाकरे की मंबही और आसपास के इलाके में अच्छी पकड़ है लेकिन राज्जे के दूसरे इलाके में सिवसेना से टक्कर लेने के लिए बीजेपी को और लोगों की जरूरत होगी ऐसे में माना जा रहा है कि नवनीत रान देशवर में बीजेपी के पार्टनर सब कम हो गए हैं पिछली लडाईयों में जितने पार्टनर उसके थे या रहे हैं जगा जगा चूटे हैं पूरे भारत भर में चूटे हैं उसको नए पार्टनर सी तलाश है छोटे चोटे दल जो उसको छोड़ गए हैं बहुत सारे मेरे काल से आगे महाराष्ट में ही करीब एक आधा दर्जन छोटे दल हैं जो इंजार कर रहे हैं, कप पे कप कर लिये जाए हैं, वो इस्तिती बन रही है, तो राजजीती में वो खेल अभी महाराष्ट में भी सजाया जा रहा है.